Yogis Ayurveda चार पीढ़ियों से रख रहे हैं आपकी तंदुरुस्ती का ख्याल।
नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं Dr Yogi वै सुखजिंदर सिंह योगी आपके जो मनपसंद चैनल है yogis ayurveda पे आप सबका स्वागत करता हूँ। हर बार हम लोग नए विषय पे जानकारी देते हैं। आज तकरीबन मैं जैसे लेके चलता हूँ, हमें अंदाज़न एक साल से ऊपर हो गया है हम लोग वैरीकोसील के ऊपर आपको रेगुलर अपडेट्स दे रहे हैं। सो, पहले भी काफ़ी वीडियोस थी, तीन साल पहले भी रही थी, बट कॉन्टीन्यूसली मैं प्रॉपर आपको उतना अपडेट नहीं दे पा रहा था। बट एक साल से हम लोग काफ़ी हम लोग इन टच में हैं, रेगुलर मैं अपडेट्स दे रहा हूँ। अब जो इस साल में जो मैंने गतिविधियाँ देखी, पेशेंट्स में चेंजेस देखी और रिपोर्ट्स की स्टडीज़ में जो इवेल्युएट करा, आज मैं उससे आपका एक निष्कर्ष आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, आपको उसके ऊपर एक सुचेत करना चाहता हूँ जो इन्वेस्टिगेशंस होने में भी किस किस तरह की गलतियाँ पाई जाती हैं, तो जिससे पेशेंट को क्लियर हो कि मुझे सही तरीके से टेस्ट कैसे करवाने हैं, मेरी रिपोर्ट्स मुझे जेन्युइन टू एफ रिपोर्ट्स कैसे मिलेगी। क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि लैब ही हंड्रेड परसेंट रिपोर्ट होती है। हम लोग डॉक्टर्स जो क्या करते हैं, हम लोग रिपोर्ट्स को एक आधार मानते हैं, सपोर्ट मानते हैं, बट उसको हंड्रेड परसेंट राइट नहीं मान सकते। क्योंकि रीज़न यह है कि हर लैब की टेस्टिंग की रिपोर्ट्स की वैल्यूज़, स्टैंडर्ड्स हमेशा अलग रहते हैं, ये आपको भी पता है। तो हम लोगों ने इन धारणाओं को लेके और भी क्लियर क्लैरिफाइड लेवल्स पे जाना है कि जो आपके अल्ट्रासाउंड स्कैनिंग है वो सही कैसे होती हैं, सीमन रिपोर्ट्स आपकी जो किन दिनों में सही रिपोर्ट्स आने के जेन्युइन चांसेस हैं, और रिपोर्ट्स आपकी गलत जैसे आती हैं उनको कैसे हमने इवेल्युएट करना है उन चीज़ों के ऊपर। प्लस आपका खान पान और हार्मोनल इम्बैलेंस की रिपोर्ट्स भी आपकी कैसे कैसे इवेल्युएट करती हैं वैरीकोसील के साथ, जिसका संबंध आगे आपकी सेक्सुअल लाइफ पर भी चलता है। तो सबसे पहले तो हम लोग जैसे वैरीकोसील में लेके चलते हैं, मुख्य रूप से जैसे हमारे पास कॉल्स आती हैं उसमें रहता है कि हाँ भी कॉल आई, उन्होंने हमें अल्ट्रासाउंड की वैरीकोसील की रिपोर्ट्स भेजी। आपने और भी बहुत रिपोर्ट्स मेरी वैरीकोसील यूट्यूब पर देखी हैं। अभी रिसेंट में लास्ट दो महीने के बीच में, या आप कह लीजिए अंदाज़न महीने में, हमारे पास ऐसे कुछ तीन चार ऐसे केस आए कि पेशेंट को जो है पेन है, बंच ऑफ वेन्स महसूस हो रहा है, एग्जामिनेशन भी हुआ, मैंने पर्सनली खुद एग्जामिनेशन करा, मेरे डॉक्टर असिस्टेंट टीम है उन्होंने भी एग्जामिनेशन करके मुझे बताया, फिर मैंने एग्जामिन करा। एग्जामिन करने के बाद उनके टेस्टिकल बॉल्स में प्रॉपर बंच का वेन महसूस हो रहा है, उसमें सिस्ट नहीं है, किसी तरह का हाइड्रोसील नहीं था, ना हर्निया महसूस हो रहा था, प्रॉपर बंच ऑफ वेन्स जो वैरीकोसील पेशेंट महसूस करता है। अब आप हैरानीजनक रहेंगे, एक नहीं तीन चार पेशेंट्स ऐसे हमारे पास नियरेस्ट टू सहारनपुर, अम्बाला या हमारे पास यहाँ रिलेटेड टू दिल्ली से आए। एक भाई साहब हमारे पास जो आए, he is from Orissa, last ये डेढ़ महीने के बीच में लॉकडाउन खुलने के बाद अभी जो पेशेंट्स आए हमारे पास, इसमें क्या रहा उन पेशेंट्स में, उन्होंने जब रिपोर्ट भेजी, उन्होंने पेशेंट उड़ीसा वाला था वो आए नहीं एग्जामिनेशन, उन्होंने खुद ही करके मुझे बताया, और उन्होंने जब रिपोर्ट शेयर करी वो बहुत हैरानीजनक थी, थी उनमें वैरीकोसील ग्रेड ही नहीं आया।
बट पेशेंट बंच महसूस कर रहा है, बॉल्स में लूजनेस भी है तीन से चार उंगली, तो अब इसमें क्या कहा जाए। सो अल्टीमेटली सबसे पहले तो हमें ये लेके चलना है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन राइट कैसे होगी। अब उन पेशेंट्स को जब मैंने दोबारा बोला कि आप स्कैनिंग करवाइए, अभी नहीं महीना रुक के करवाइएगा, तो उनको जब मैंने बोला उस उड़ीसा वाले पेशेंट भाई साहब को, मैं उनका नाम नहीं डिस्क्लोज़ कर सकता, उनको मैंने अंदाज़न महीना डेढ़ हो गया इस बात को, तो मैंने उनको जब बोला आपका एक महीना हो जाएगा तो बार बार अल्ट्रासाउंड स्कैनिंग नहीं कराते, रेडिएशंस होती हैं, इसके नुकसान होते हैं, तो अभी आप इसको महीने डेढ़ रुक के दोबारा कराइए, खड़े होके करवाना है। तो उन्होंने जितनी आज तक स्कैनिंग कराई हैं, एक दो स्कैनिंग थी उनकी रिपोर्ट, वो सारी सुपाइन पोजीशन मतलब लेट के कहा जाता है, जिसको हम लोग पीठ के बल कहते हैं। तो डॉक्टर आपको स्कैनिंग वाले बोलते हैं ज़ोर लगाइए, नीचे को ज़ोर लगाना होता है, तो वो सुपाइन पोजीशन होता है लेट कर। तो हमें क्या करना है कि इसमें क्या करना है, हमें पेशेंट को खड़े होकर उसकी स्कैनिंग करवानी चाहिए। स्कैनिंग करवाने के जब वो लेग्स खोलते हैं, अपनी लूज़ करते हैं और बॉल्स के ऊपर प्रॉपर डॉक्टर अगर स्कैनिंग आपकी कर दे, चांसेस कम रहते हैं, बट मेरी रिक्वेस्ट अगर आप वैसे कराएं स्कैनिंग तो जब ज़ोर लगाते हैं तो ग्रेविटेशन फोर्स के कारण आपकी एक रियल स्कैनिंग रिपोर्ट आएगी। पहली बात, जिसमें पेशेंट को वैरीकोसील महसूस होती है बट स्कैनिंग में नहीं आती, पहला तो यहाँ क्लियर हो जाएगा। दूसरी सबसे बड़ी बात, जो पेशेंट सुपाइन पोजीशन में जिनके ऑलरेडी अल्ट्रासाउंड हुए हुए हैं उनके लिए मैं सबसे बड़ी बात बता रहा हूँ। जिन मरीज़ों ने हमसे अभी इलाज शुरू कराना है या जिनके ऑलरेडी स्कैनिंग हो रखी है या जो हमें आने वाले टाइम में अभी अप्रोच करेंगे, तो अगर उनकी स्कैनिंग हो रखी है तो उनकी स्कैनिंग्स में आप पढ़ के देखिए कि आपकी स्कैनिंग में डॉक्टर आपको हमेशा 99% लेट के ही आपकी स्कैनिंग करते हैं। तो वो स्कैनिंग और जब खड़ी हुई स्कैनिंग का फ़र्क देख के चलेंगे, उसमें एक से लेके तीन एम एम तक का डिफरेंस आपकी वैरीकोसील में आएगा, वो बढ़ जाएगी। रीज़न है वो बढ़ी हुई तब मिलेगी क्योंकि ग्रेविटेशन फोर्स के कारण बॉल्स नीचे आ जाती हैं और आपका जो वेजोडाइलेशन है वो डायमीटर बढ़ जाता है पैम्फीफॉर्म प्लेक्सिस का, तो उसके कारण जो ब्लड फ्लो है आपको फिर दिक्कत बढ़ती है और पेशेंट को पेन्स वगैरह डिस्कम्फर्ट महसूस होता है। तो लेट कर और खड़े हुए वैरीकोसील अल्ट्रासाउंड का सबसे बड़ा डिफरेंस तो आपको यहाँ समझ में आ जाएगा कि जैसे कई पेशेंट्स कहते हैं हमने कई जगह इलाज कराया जी, हमारा पहले इतना था, अब हमने इलाज कराया पंद्रह दिन महीने डेढ़ महीना दवाई खाई या दो महीना दवाई खाई, हमारा वैरीकोसील हमें लगा हमने स्कैनिंग कराया तो बढ़ गया। तो उन पेशेंट्स को मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ, मेक श्योर कि जब भी आपने कहीं से इलाज कराना है शुरू वैरीकोसील का, हमसे कराइए कहीं से भी कराइए, तो सबसे मुख्य बात ये ध्यान में रखिए कि आपको खड़े होकर ही स्कैनिंग कराना है। डॉक्टर से रिक्वेस्ट करिए, अगर वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा चार्ज भी कुछ करते हैं, मेरे ख्याल तो कोई नहीं करेंगे, अगर रिक्वेस्ट है क्योंकि पर्सनल इशू है, दिक्कत ऐसी है, इनकेस अगर कोई एक्स्ट्रा चार्जेस कहते हैं तो आप उनसे रिक्वेस्ट करके बात करिए कि if he can help you out, क्योंकि एक मदद वाला काम ही है। अगर आपकी सही स्कैनिंग हो जाएगी तो सही रिपोर्ट होगी, सही रिपोर्ट से हम एक सही इलाज के निश्चय पर और निष्कर्ष पर पहुंचेंगे, क्योंकि हमें क्या एग्जैक्ट ट्रीटमेंट उस वैरीकोसील को रिकवर करने में चाहिए। इसको रिवाइव करना कहते हैं कि अगर आपका फोर एम एम है या फाइव एम एम है, उसको थ्री टू वन धीरे धीरे ला के माइल्ड वैरीकोसील से हमें ख़त्म करना है।
इसके साथ कई पेशेंट्स में ऐसे केसेस भी हमारे पास हैं जिनमें एक ही पेशेंट में दोनों बॉल्स में वैरीकोसील भी है, हर्निया भी है और हाइड्रोसील भी मिलती है माइल्ड, और सिस्ट भी कई बार कई कईयों में बदकिस्मती में ऐसे पेशेंट्स मिलते हैं जिनमें तीन तीन चार प्रॉब्लम्स इकट्ठी रहती हैं। तो उन केसेस में वो पेशेंट्स थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं। उन पेशेंट्स को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपकी स्कैनिंग्स खड़े होकर नहीं हुई हैं, लेट कर हुई हैं, अपनी फ्रेश स्कैनिंग्स कराइए। एक डेढ़ महीने का गैप होना चाहिए आपके स्कैनिंग्स के बीच में, पुरानी और नई वाली के बीच में, वो करवा के हमें खाली पेट ये स्कैनिंग भेजिएगा। और उसके अलावा आप लोग सीमन रिपोर्ट्स वगैरह भी, अगर आपको सीमन डाउन लग रहा है, सीमन पतला पड़ गया, इरेक्शंस बहुत वीक हैं, मैरिड लाइफ डिस्टर्ब हो रही है या आपकी मैरिज होने वाली इरेक्शंस बहुत वीक हो रही हैं, उससे रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। क्योंकि जब आपका ये वैरीकोसील आप सुपाइन पोजीशन में करा के भेजते हैं तो साथ में सीमन रिपोर्ट्स पेशेंट की कईयों का कम रहता है। तो जब उसके बाद सीमन रिपोर्ट बढ़ता है, जैसे पंद्रह दिन महीना किसी ने दवाई खाई, कहीं से भी खाई, तो उसकी रिपोर्ट्स हम भेजते हैं कि बढ़ गया। बट उसके कुछ देर बाद जब वो स्कैनिंग कराता है खड़े होकर, या उसने कोई ज़ोर वाला काम करा, परहेज़ नहीं करे, या रिलेशनशिप उसके अगर मल्टीपल हैं, या घर पे रिलेशनशिप वो अपने पार्टनर वाइफ के साथ रेगुलर कर रहा है, तो जब तक आप परहेज़ पूरे संपूर्ण तौर पर नहीं चलेंगे सलाह के अनुसार, तो आपके रिजल्ट्स जो हैं वो कम रहते हैं। तो सबसे बड़ी बात, हमें एक तो इन्वेस्टिगेशन सही होने का पता लगना चाहिए। तीसरी बात, हार्मोन्स का भी हमारी जो वैरीकोसील है उसके साथ बहुत ज़्यादा संबंध रहता है। कईयों के पेशेंट्स की वैरीकोसील के साथ साथ एक सबसे बड़ी चीज़ नोट और करना, वैरीकोसील पेशेंट्स के लिए मैं सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। वैरीकोसील पेशेंट्स में कॉमन तौर पर बॉल्स का लटकना, टांगों का थकना और कमर दर्द, ये चीज़ें बहुत जल्दी कॉमन देखने को मिलती हैं। तो अब जिन पेशेंट्स को अगर ये प्रॉब्लम लगनी शुरू हो जाए, मेरी टांगें थक रही हैं और मेरी कमर भी दर्द होनी शुरू हो गई, मेरी बॉल्स में लूजपन आ रहा है, तो वो इस चीज़ को मानना शुरू कर दीजिए, वो वैरीकोसील की तरफ बढ़ना शुरू हो रहे हैं, ग्रेड वन तक वो स्टार्ट हो रहे हैं। तो इसलिए उनके लिए बचाव की स्थिति यही है, सबसे पहले सावधानी, वैरीकोसील से बचने की सावधानी के जो परहेज़ मैंने बताए हैं, जैसे कच्चा प्याज, कच्ची हरी मिर्ची, नॉन वेज ड्रिंक वगैरह, ये चीज़ें मैंने बताई हैं काफ़ी एपिसोड्स में। और बहुत खुशी की बात है, मेरे को पेशेंट्स के बहुत थैंक्स के कॉल्स भी आते हैं जो इनिशियल स्टेजेस में जिनको दिक्कत शुरू हुई थी। तो ही मैं ये आपसे आज व्यूज़ शेयर कर रहा हूँ। मैंने काफ़ी पॉइंट्स बहुत देर से नोट करे हुए थे, तो मैंने आज मैंने कहा चलो आज समय है मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो उसमें उन्होंने दिक्कतें जो फेस करी, उन्होंने जब ये चीज़ें बंद करी, कच्चा प्याज, कच्ची हरी मिर्च, कई पेशेंट कहते हैं हम तो डेली कच्चे प्याज तीन तीन चार चार खा जाते थे, कच्चे प्याज बिना तो मैं रोटी नहीं खाता, मैं कच्ची हरी मिर्च भी तीन तीन चार चार खा जाता था, मैं यार रात को डेली क्वार्टर शराब पीता ही पीता था, क्वार्टर या हाफ बॉटल तक, या मेरा नॉनवेज बहुत ज़्यादा होता था, या मेरा एक्सरसाइज फिजिकल वर्क बहुत ज़्यादा, मेरा कंस्ट्रक्शन का वर्क है, या मेरा शेफ़ का वर्क है खड़े रहने का, क्योंकि ऑक्यूपेशन भी बहुत बड़ी मैटर करती है।
क्योंकि जब भी आप ऑक्यूपेशन पे लेके चलते हैं, खड़े होने वाली या स्टैंडिंग जॉब्स हैं, जोर लगने वाली जॉब्स हैं, या पैरों भार वाली हैं, या आपका ट्रैवलिंग मार्केटिंग का काम है, इन चीज़ों का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस रहता है आपकी वैरीकोसील के ऊपर। आपकी बॉल्स जो पेल्विक फ्लोर है वो आपका वीक नहीं होना चाहिए। आप हेल्दी एक्सरसाइजेस करिए, हेल्दी डाइट लीजिए और सबसे बड़ी बात इन्वेस्टिगेशन के सही निष्कर्ष पर पहुँचिए। किसी भी अच्छी सर्टिफाइड लैब से कराइए, रिपोर्ट्स को समझिए कि आपने वो जो सैंपल दिया उसके हिसाब से वो रिपोर्ट डॉक्टर को भेजिए जिससे भी आप इलाज करा रहे हैं। वो रिपोर्ट आपकी बॉडी लैंग्वेज के हिसाब से जो आपकी डाइट लाइफस्टाइल है वो मैच करती है कि नहीं करती। क्योंकि मेरे पास ऐसी कई रिपोर्ट्स भी आई हैं जो पेशेंट्स ने कभी ज़िंदगी में जिन्होंने सिर पीड़ की दवाई नहीं खाई, हेडेक की दवाई नहीं खाई, कहने का मतलब कभी नॉन वेज नहीं खाया, कभी ड्रिंक नहीं ली, ऐसे पेशेंट भी एक्सेप्शन केसेस हमारे पास आते हैं कि लैब्स की रिपोर्ट गलत निकल जाती है। सीमन कई रिपोर्ट्स का पेशेंट का पाँच या दस परसेंट निकलता है, बट हम लोग उसी दिन का रिपोर्ट अगर सेम डे पेशेंट को कहते हैं कहीं और से कराओ, पचास साठ परसेंट भी सीमन के केसेस रिपोर्ट के निकल आते हैं अच्छे वाले। तो इसमें हम लोग हंड्रेड परसेंट इन्वेस्टिगेशन जो आती हैं उसको हंड्रेड परसेंट बेस मत बनाएं। आपकी जो रिपोर्ट है, परिस्थितियां हैं, रिपोर्ट और स्टेज, इन चीज़ों का हमेशा फ़र्क रहता है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, पेशेंट एग्जामिन कर रहा है, उसको वैरीकोसील है बट उसका अल्ट्रासाउंड में नहीं है। कई बार पेशेंट का जो अल्ट्रासाउंड लिखा जाता है ग्रेड वन वैरीकोसील है, पर हम लोग इन्वेस्टिगेशन करते हैं ग्रेड थ्री या फोर निकलता है। तो हर पेशेंट की परिस्थितियाँ, स्टेज और बीमारी के कारण एक से नहीं होते। उसी आधार पर इन्वेस्टिगेशन हर पेशेंट की फिजिकल एग्जामिनेशन जो डॉक्टर की है, जो डॉक्टर पर्सनली खुद कर रहा है, जो वैरीकोसील के एक्सपर्ट है, अगर वो खुद एक्सपर्ट एग्जामिन कर रहा है, अगर वो कह रहा है कि उसके हिसाब से इतना है, तो उस चीज़ को हम लोगों को आधार लेकर ही ट्रीटमेंट जो है चलना चाहिए। क्योंकि अगर आप उस आधार पर हम लोग ट्रीटमेंट देंगे तो रिजल्ट्स भी बहुत बेहतर आएंगे। क्योंकि इन्वेस्टिगेशंस हमें लेके चलना है कि निष्कर्ष वो एक डॉक्टर ही सही बता सकता है कि आपकी जो स्टेज बताई जा रही है, एग्जामिनेशन हो रहा है और जो इन्वेस्टिगेशन आई है, उन दोनों में कितना फ़र्क है। तो वही सही और निष्कर्ष पर पहुंच पाएंगे, सही इलाज पर पहुंच पाएंगे। सही इलाज के साथ सही अगर आप परहेज़ रखते हैं तो आप बीमारी से बहुत ही जल्द आराम और फ़ायदा पाएंगे। आज के लिए मैं आपको इतना ही राय दूंगा। आप हमारे वीडियो चैनल के साथ बने रहिए। आपको इसके अलावा हमारी कोई भी अगर किसी तरह की और भी रिलेटेड प्रॉब्लम्स के ऊपर वीडियो चाहिए, देखना चाहते हैं और डिजीज़ के ऊपर, हमारे जो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक्स हैं उसमें जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगली बार मैं आपको नए विषय पर जानकारी दूंगा। नमस्कार, सत श्री अकाल।
स्वस्थ शरीरम सर्वोच्च सुखम।